हेलो एवरीवन सो आज मैं आप लोगों के साथ black forest cake का एकदम bakery style decoration share कर रही हूँ तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। I hope कि आप लोगों को आज का केक डेकोरेशन पसंद आएगा। तो मुझे हाफ़ के जी में black forest cake बनाना था, इसके लिए मैंने केक स्पॉन्ज को पहले से ही तैयार कर लिया है, उसको थ्री लेयर्स में कट कर लिया है और केक की फ़र्स्ट लेयर को रख के नॉर्मल पानी से मैंने उसे सोक किया, फिर स्पॉन्ज में थोड़ा सा गनाश डाला और उस क्रीम की एक लेयर लगाई है, उसके ऊपर फिर से गनाश को स्प्रेड किया है, यहाँ पे ढेर सारे चोको चिप्स डाले हैं और चेरीज़ को मैंने यहाँ पे कट करके डाला है। तो black forest cake में चेरीज़ की फिलिंग अच्छी लगती है, इसलिए मैंने चेरीज़ को यहाँ पे छोटा छोटा कट करके डाला है। क्रीम मैंने यहाँ पर वाइट ही लिया है, इसमें चॉकलेट गनाश नहीं डाला है क्योंकि जो black forest cake होता है उसमें वाइट क्रीम ही अच्छी लगती है तो इसलिए मैंने क्रीम में कोई भी गनाश नहीं डाला है और यही डिफरेंस होता है थोड़ा सा चॉकलेट केक में और black forest cake में। चॉकलेट केक में मैं चॉकलेट फ्रॉस्टिंग डालती हूँ, यानी क्रीम में चॉकलेट गनाश को मिक्स करके फिर डालती हूँ और जो black forest cake है उसमें मैं नॉर्मली वाइट क्रीम ही यूज़ करती हूँ। और सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए केक की तीनों लेयर्स को मैंने अरेंज कर लिया है। और अगर आपके पास चेरीज़ का क्रश हो या चेरी की फिलिंग हो तो आप उसको भी black forest cake में डाल सकते हैं। और बस सेम इसी तरीके से केक की तीनों लेयर्स को अरेंज कर लिया है और केक बोर्ड को अच्छे से क्लीन करके थोड़ी सी क्रीम के साथ केक की अच्छे से क्रम कोटिंग कर ली है। और क्रम कोट करने के बाद मैंने कुछ देर के लिए केक को फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया था। और यहाँ पे केक अभी अच्छे से सेट करने के बाद केक की मैं फ़ाइनल आइसिंग कर रही हूँ। तो नॉर्मली वही वाइट कलर की क्रीम से ही अच्छे से उसको केक पर स्केल से अप्लाई करके और केक पर मैं फाइनल आइसिंग कर लूँगी। और इस केक डिज़ाइन में बहुत ज़्यादा फिनिशिंग की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई बिगिनर है और आपको अगर केक में डेकोरेशन करने में, फाइनल फिनिशिंग करने में अगर दिक्कत आती है तो फिर आप इस तरीके की डिज़ाइन को केक पर ईजिली बना सकते हैं। और बहुत ज़्यादा फाइनल फिनिशिंग की इस केक में इतनी ज़रूरत नहीं है, बट मैं अपने अकॉर्डिंग जितना हो पा रहा है उतना अच्छे से मैं इसकी फिनिशिंग को कर रही हूँ। और और साइड वॉल पे अच्छे से क्रीम को लगाने के बाद मैंने केक स्क्रैपर लिया है, जो जिगजैग वाली केक कॉम्ब होती है, उससे केक की साइड वॉल को अच्छे से कॉम्ब कर लिया है। तो वो ना, और बस एक से दो बार में ही केक कॉम्ब से केक की साइड वॉल पर बहुत अच्छा सा पैटर्न बन जाता है। इसके बाद मैंने केक टॉप को भी स्मूथ किया और अच्छे से फिनिशिंग करने के लिए मैंने दोबारा से यहाँ पे केक कॉम को चलाया है और उसके बाद फिर से मैंने अच्छे से केक को स्मूथ कर लिया है। और फिर से मैंने केक की फाइनल आइसिंग करके केक बोर्ड को क्लीन करके फ्रिज में रख दिया था। तब तक मैंने यहाँ पे चॉकलेट की तैयारी कर ली है। तो जो डार्क चॉकलेट कंपाउंड होता है उसको मैंने डबल बॉयलर सिस्टम से मेल्ट कर लिया है। यानी नीचे मैंने एक बर्तन में गर्म पानी लिया, उसके ऊपर चॉकलेट वाला बाउल रख के उसको मिक्स किया तो चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो गई। उसको एक पाइपिंग बैग में फिल करके एक बिल्कुल पतला सा छेद कट किया है।
और ये जो बटर पेपर है, इसको मैंने केक टिन के अकॉर्डिंग लिया था। केक टिन की साइज़ का मैंने यहाँ पे बटर पेपर लिया है और उसको कट करके इस पर मैं जिगजैग के जैसे पैटर्न बना रही हूँ। यहाँ पे मैं चॉकलेट की नेट बना रही हूँ तो जस्ट चॉकलेट से लाइंस हमें बनानी है पाइपिंग बैग में चॉकलेट को फिल करके और आड़ी तिरछी इस तरीके से लाइंस बना के एक जाली के जैसा हमें बना लेना है। और और ये नेट बहुत पतली ना बने, टूटे ना, इसलिए मैंने दोबारा से एक बार फिर से कहीं पे रैंडम लाइंस बना ली हैं ताकि और स्ट्रॉन्ग बन जाए। और इस तरीके से बनाने के बाद मैंने इसे रूम टेम्परेचर पे ही बस एक दो मिनट के लिए रखा है। इसको फ्रिज वगैरह में बिल्कुल भी नहीं रखना है। बस एक दो मिनट के लिए ही मैंने इसे नॉर्मल बाहर रहने दिया और जो किचन टॉप है उसको भी मैंने पहले अच्छे से क्लीन कर लिया। और इसके बाद केक भी अभी अच्छे से सेट है, उस पर ये वाली जो चॉकलेट नेट मैंने बनाई है उसको बटर पेपर सहित उठा करके और केक की जो साइड वॉल है वहाँ पे अच्छे से लगा देना है। और अभी चॉकलेट बिल्कुल मेल्टेड ही है, सेट बिल्कुल भी वो अच्छे से नहीं हुई है। तो जो भी उसका साइड में जो एक्स्ट्रा बटर पेपर है उसको मैंने कट किया और हाइट भी इसकी थोड़ी सी ज़्यादा थी, मुझे एकदम केक के सरफेस जितना ही चाहिए था। तो ऊपर से भी जो एक्स्ट्रा बटर पेपर है उसको मैं सिज़र से कट कर ले रही हूँ। क्योंकि चॉकलेट अभी सेट नहीं हुई है तो वो ईजीली देखिए बटर पेपर जो है वो कट हो गया है। और इसके बाद मैंने केक को ले जा करके फ्रिज में रख दिया था पाँच मिनट के लिए, जिससे चॉकलेट जो है वो अच्छे से आ, सेट हो गई थी। उसके बाद मैंने इसका बटर पेपर को रिमूव किया। तो अच्छे से सेट करने के बाद केक को पाँच दस मिनट के लिए फ्रिज में जो बटर पेपर है उसको मैंने एकदम आराम से चॉकलेट पर से निकाल ले रही हूँ और इजीली ये रिमूव हो जाएगा। लेकिन बिल्कुल आपको लाइट हैंड से ये काम करना है, बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए थोड़ी सी चॉकलेट जो है एंड में निकल आई थी तो चॉकलेट को लगा करके मैंने उसको अच्छे से कवर कर दिया। और इसके बाद मैंने स्टार नोज़ल में क्रीम को फिल कर लिया है और यहाँ पे मैं रोजेट फ्लावर्स बना रही हूँ। तो जस्ट क्रीम को हमें थोड़ा सा प्रेशर के साथ छोड़ते हुए जैसे हम स्मॉल ई बनाते हैं लेटर उस तरीके से बना लेना है और इजीली आपका रोजेट फ्लावर बन के तैयार हो जाएगा। तो टोटल पाँच मैंने यहाँ पे रोजेट फ्लावर्स बना लिए हैं। इसके बाद सेंटर में मैं यहाँ पे चॉकलेट की जो शेविंग्स होती हैं उसको डाल रही हूँ। तो ये जो चिप्स वाला पीलर होता है, जो चिप्स वाला ग्रेटर होता है, उससे मैंने डार्क चॉकलेट कंपाउंड को ग्रेट कर लिया है। और ये और डार्क चॉकलेट कंपाउंड को मैंने थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पे लिया था, इसलिए इतनी अच्छी चॉकलेट की शेविंग्स बन के तैयार हुई हैं। अगर हम एकदम फ्रिज से निकली हुई ठंडी चॉकलेट को ही अगर हम ग्रेट करने लगेंगे तो इतने तो वो फिर एकदम पतली और छोटी बिल्कुल चॉकलेट की जो शेविंग्स हैं वो बन के तैयार होंगी। इसलिए मैंने चॉकलेट को रूम टेम्परेचर पे लिया तो इससे अच्छे से बड़े साइज़ के हमें चॉकलेट शेविंग्स जो है वो मिल गई थी। और उसको बीच में रखने के बाद मैंने चेरीज़ को हाफ़ कट करके रखा था, उसको सारे फ्लावर्स पे लगा दिया। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक करके सब्सक्राइब।